Hello my dear friend, स्वागत है आपका अपनी चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज हम लेने वाले हैं CRPF Paramedical Safai Karmchari का पार्ट सिक्स, जो कि आपके एमसीक्यू आपकी सीरीज चल रही है। और ये चाहे आप कोई भी सफाई कर्मचारी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, किसी भी <clears throat> एग्ज़ाम से संबंधित, तो यहाँ से सभी क्वेश्चन आपको बनने वाले हैं, ठीक है। तो अभी तक जो भी फ्रेंड्स हमारे साथ चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को लाइक और subscribe जरूर कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंडों के साथ शेयर कर दें। Telegram चैनल के साथ जरूर जुड़ जाएं, क्योंकि वहाँ पे हम सारी पीडीएफ हैं और वीडियो से संबंधित जानकारी वहाँ पे प्रोवाइड कराते रहते हैं। चलिए क्वेश्चनों की तरफ पढ़ते हैं, क्वेश्चन लेंगे अपने। देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया था? देखिए जब स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया गया था तो उसके ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया था, ये पूछ रहा है इसमें। देखिए राइट आंसर आपके दे रखे हैं प्रियंका चोपड़ा, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान। तो चारों ऑप्शन में से सही राइट आंसर कौन सा होगा, कमेंट में आंसर ज़रूर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें, ठीक है। तो स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया था, आप आंसर टिक करेंगे पहले। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन बी, अमिताभ बच्चन। जो अमिताभ बच्चन थे ये स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर थे, जो सबसे पहले इन्हें चुना गया था, ठीक है। तो अमिताभ बच्चन जो है स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है, याद रखेंगे, क्वेश्चन आपके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कचरा फेंकने का एक सही स्थान निम्न में से क्या होना चाहिए? जो चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं इनमें से आपको बताना है कि कचरा फेंकने का एक सही स्थान इनमें से क्या होना चाहिए। देखिए ऑप्शन दे रखे हैं, कूड़ेदान में, एमसीडी की गाड़ी में, या सी कूड़ेदान वाली जगह पर, या डी यह सभी जगहों पर। राइट आंसर आपको टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर देना है। और कितना स्कोर कर पा रहे हैं आप इस टेस्ट में तो ज़रूर बताना है कमेंट में। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी, यह सभी, कूड़ेदान में और एमसीडी की गाड़ी जो होती है एमसीडी की उसमें आप डाल सकते हैं और कूड़ेदान वाली जगह पर आप कूड़ा डाल सकते हैं। तो ये तीनों जो जगह है आपके लिए <clears throat> महत्वपूर्ण हो जाती हैं, ठीक है। तो इन सभी जगह पर आप कूड़ेदान कूड़ा डाल सकते हैं कचरे को, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, लाल हार्पिक का उपयोग किस जगह की सफाई के लिए किया जाता है? जो आपका लाल हार्पिक है इसका जो उपयोग है आ, किसकी सफाई के लिए किया जाता है? देखिए ऑप्शन दे रखे हैं, ए कमरे की सफाई के लिए, बी लेटरिन की सफाई के लिए, सी बाथरूम की सफाई के लिए, या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर देना है। सबसे पहले अपना क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दिया करें, क्योंकि टिक कर लिया करें और हमारा आंसर से आप मैच कर लिया करें, ठीक है, याद रखें। देखिए अगला क्वेश्चन का आंसर है हमारा, ऑप्शन सी बाथरूम की सफाई के लिए। जो आपका लाल हार्पिक होता है, याद रखेंगे, लाल हार्पिक आपका जो है बाथरूम की सफाई के लिए प्रयोग में लाया जाता है, और जो नीला हार्पिक होता है वो आपकी लैट्रिन की सफाई के लिए प्रयोग में लाया जाता है। ध्यान रखेंगे, लाल हार्पिक आपका बाथरूम की सफाई के लिए प्रयोग में लाया जाता है, बाथरूम की क्लीनिंग के लिए, और जो हरा और नीला हार्पिक है उसको लैट्रिन की सफाई के लिए प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से किस कार्यक्रम के तहत ग्रामीणों को पुरस्कृत किया जाता है? तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से किस कार्यक्रम के तहत ग्रामीणों को पुरस्कृत किया जाता है? तो देखिए ऑप्शन ए है स्वच्छ भारत मिशन, बी नमामि गंगे अभियान, <coughs> सॉरी सी निर्मल भारत अभियान, या डी स्वच्छ ग्रामीण अभियान। तो राइट आंसर आपको टिक करना है इनमें से। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी निर्मल भारत अभियान। जो ग्रामीण पुरस्कृत किए जाते थे वो जो आपके निर्मल भारत अभियान के तहत इसमें पुरस्कृत किए जाते थे। आप स्वच्छ भारत मिशन नहीं करेंगे इसमें, क्योंकि ये जो ग्रामीणों को पुरस्कृत किया जाता था वो आपके निर्मल भारत अभियान के तहत किया जाता था। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पीतल और तांबे की वस्तु को किससे साफ करना चाहिए? जो आपकी पीतल और तांबे की वस्तु होती है इसको किससे साफ करना चाहिए? देखिए राइट आंसर टिक करेंगे। <clears throat> ऑप्शन दे रखे हैं, साबुन के पानी से, बी नींबू को रगड़कर, या सी गर्म राख और ब्रुश से, या डी इनमें से सभी। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, किससे आप इसको साफ करेंगे पीतल और तांबे की वस्तुओं को। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा आप टिक करेंगे अपना आंसर, और पहले ही आंसर अपना टिक कर लिया करें, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। कैसी लग रही है आपको सीरीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। चैनल को subscribe जरूर कर लें और हमारे Telegram चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाएं। ठीक है, बार बार इसीलिए कह रहा हूँ मैं क्योंकि वहाँ पे हम सारी जानकारियाँ प्रोवाइड कराते रहते हैं। ठीक है, तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी गर्म राख और ब्रश से। ठीक है, जो गर्म राख होती है <clears throat> आपके चूल्हों में या कहीं भी, तो उसकी जो गोशों की जो राख होती है उसको गर्म राख से आप इस पीतल और तांबे की वस्तुओं को साफ कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि जो पीतल और तांबे की वस्तु होती है उनमें जो उनकी चमक होती है उसकी बरकरार बनी रहती है। ठीक है, याद रखेंगे, जो गर्म राख से और बुश से आप साफ करेंगे तो उनके जो चमक है पीतल और तांबे की वो बरकरार आपकी बनी रहेगी। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, लकड़ी फर्नीचर की सफाई किससे करनी चाहिए? जो फर्नीचर होता है लकड़ी का, उसकी जो सफाई है किससे आपको करनी चाहिए? इसमें राइट आंसर आपको टिक करना है चारों ऑप्शन में से। देखिए एक ए ऑप्शन दे रखा है नींबू के रस से, या बी गर्म राख से, या सी साबुन से, या डी अलसी के तेल या स्प्रिट से। तो राइट आंसर आपको टिक करना है और कमेंट में आंसर ज़रूर बताना है।
और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है अगर आपको पसंद आ रही है सीरीज़ तो कमेंट में आप ज़रूर बताएं, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर आप टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा लकड़ी और फर्नीचर की सफाई के लिए, तो ये जो आपका डी ऑप्शन है अलसी के तेल और स्प्रिट। जो अलसी का तेल होता है और स्प्रिट होता है, इससे जो है फर्नीचर की सफाई करनी चाहिए, ठीक है, याद रखेंगे आप, क्योंकि अगर आप अन्यथा किसी और चीज़ से आप सफाई करेंगे तो उसमें थोड़ा डर रहता है फर्नीचर को ख़राब होने का, ठीक है, उसकी चमक का और उसके जो उसकी लकड़ी है उसके गलने का, अगर पानी से भी करेंगे तो उसे गलने का डर बना रहता है, ठीक है। तो अलसी के तेल और स्पिरिट से आप लकड़ी के फर्नीचर की सफाई कर सकते हैं, बड़ी सुविधाजनक होती है, ठीक है, याद रखेंगे। और ऑप्शन जो है आप पहले ही कर लिया करें चूज़, क्योंकि जो आपका आंसर हम बताते हैं उससे आप मैच कर लिया करें। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन कचरे को जलाने से कौन सी विषैली गैस उत्पन्न होती है? जो आपका इलेक्ट्रॉन कचरा होता है, जैसे प्लेट्स होती हैं, टीवी की प्लेट्स होती हैं या तार होते हैं बिजली के, तो ये जो इलेक्ट्रॉन कचरा होता है इसको जलाने से कौन सी विषैली गैस जो उत्पन्न होती है? तो देखिए ए ऑप्शन है methane, B carbon dioxide, C neurotoxins या डी सल्फर डाइऑक्साइड। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, कौन सा होगा राइट आंसर? वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, कमेंट में आंसर ज़रूर बताएंगे कि आप इतने क्वेश्चनों में से कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं जो हम करा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा जो कि इलेक्ट्रॉन कचरा होता है, इसको जलाने से जो विषैली गैस उत्पन्न होती है उसका नाम होगा ऑप्शन सी न्यूरोटॉक्सिन्स। जो न्यूरोटॉक्सिन्स होती है ये इलेक्ट्रॉन जो कचरा होता है उसको जलाने से उत्पन्न होती है। ये एक प्रकार की विषैली गैस होती है, इसको सूंघने से ज़्यादा मात्रा में व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। ये बहुत विषैली गैस उत्पन्न होती है इससे, ठीक है, याद रखेंगे आप। और कमेंट में आंसर ज़रूर बताएंगे कि आप कितनी सही कर पा रहे हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को subscribe जरूर करें। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। पॉलिशदार वस्तुओं को सफाई किससे करनी चाहिए? जो आपका पॉलिशदार, सॉरी इसमें थोड़ा कट गया है क्वेश्चन, जो पॉलिशदार होते हैं फर्नीचर होता है, जैसे लकड़ी का फर्नीचर होता है, पॉलिशदार पॉलिश करने के लिए ये ज़रूरी होता है। तो देखिए जो पॉलिशदार लकड़ी का फर्नीचर होता है उस वस्तु को साफ करने के लिए किसका इस्तेमाल लाया जाता है? तो ये राइट आंसर आपके दे रखे हैं इसमें। ए ऑप्शन है अलसी के तेल से, बी तारपिन के तेल से, या सी दोनों से, या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको टिक करना है, कौन सा होगा पॉलिशदार वस्तुओं को सफाई करने के लिए इनमें से सही आंसर। तो देखिए बच्चों इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए और बी, अलसी का तेल और तारपिन का तेल, ये दोनों ही आपके जो पॉलिशदार वस्तुओं को सफाई करने या पॉलिश करने के लिए इसको इस्तेमाल में लाया जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। जो ऑप्शन सी होगा इसमें राइट आंसर होगा, क्योंकि ये जो दोनों ही तेल हैं आपके, अलसी का तेल और तारपिन का तेल जो होता है, ये दोनों ही जो पॉलिशदार वस्तु होती हैं, लकड़ी की फर्नीचर जो होता है आपका, उन दोनों को सफाई करने के लिए और उनकी चमक को बरकरार रखने के लिए इनका ही इस्तेमाल लाया जाता है उन पॉलिशदार वस्तुओं को सफाई के लिए, ठीक है, याद रखेंगे। ये दोनों ही ऑप्शन आपके राइट आंसर होंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए अगला क्वेश्चन है, पोटेशियम परमैंगनेट जल में घुलकर किस प्रकार का रंग का घोल बनाती है? जो आपका पोटेशियम परमैंगनेट होता है, ये जो जल में अगर हम इसको घोलेंगे तो ये किस प्रकार के कलर का या रंग का जो है घोल का निर्माण करती है, तो ये पूछ रहा है इसमें ऑप्शन में। तो ऑप्शन दे रखे हैं, देखिए ये है गुलाबी या बैंगनी रंग का, बी लाल या गुलाबी रंग का, सी हरा या पीले रंग का, डी नीला या बैंगनी रंग का। तो राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा, ये कौन से जो है कलर का घोल बनाती है आपके पानी में घुलकर? राइट आंसर टिक करेंगे और कमेंट में आंसर ज़रूर बताएंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए, गुलाबी या बैंगनी। तो इन दोनों में से जो है ये कलर जो आपके दे रखे हैं ऑप्शन ए में गुलाबी और बैंगनी, इसमें से कोई भी रंग आपका पोटेशियम परमैंगनेट जल में घुलकर एक प्रकार के घोल का जो निर्माण करती है कलर का, तो गुलाबी या बैंगनी का इसमें हो सकता है। ठीक है, याद रखेंगे आप, पोटेशियम परमैंगनेट अगर आप जल में घोलेंगे तो वो जो है गुलाबी और बैंगनी रंग का घोल आपका उत्पन्न करेगी। ठीक है, याद रखेंगे आप, आपके एग्जाम की दृष्टि से बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पोटेशियम परमैंगनेट किस प्रकार का यौगिक है? जो आपका पोटेशियम परमैंगनेट है ये किस प्रकार का यौगिक है? देखिए ऑप्शन दे रखा है ए अकार्बनिक रासायनिक यौगिक, बी हाइड्रोक्लोरिक यौगिक, सी है कार्बनिक रासायनिक यौगिक, या डी यह सभी। <clears throat> राइट आंसर टिक करना है बच्चों आपको, इन चारों में से कौन सा आपका राइट आंसर होगा। और चैनल को subscribe जरूर करके जाना है और फ्रेंडों के साथ ज़रूर शेयर करना है, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हमारे चैनल पर आपके लिए प्रोवाइड कराते रहते हैं और एग्ज़ाम एग्ज़ाम की सटीक जानकारी यहाँ पे मिलती है और एग्ज़ाम से संबंधित जो भी आपकी जीके की क्लासें हैं यहाँ पे रेगुलर चलती रहती हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे, चैनल को subscribe जरूर करेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। तो देखिए ऑप्शन की तरफ चलेंगे, इसका राइट आंसर जो होगा अकार्बनिक रासायनिक यौगिक। राइट आंसर आपका होगा अकार्बनिक रासायनिक यौगिक। जो आपका पोटेशियम परमैंगनेट होता है ये जो है एक प्रकार का अकार्बनिक रासायनिक यौगिक होता है, याद रखेंगे, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टि से। ठीक है, याद रखेंगे। तो देखिए अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबा लें ऐसी ही वीडियो रोज़ पाने के लिए, क्योंकि जो भी हम वीडियो डालेंगे चैनल पर उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। तो बेल आइकन को ज़रूर दबा लें और हाँ, Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। अगर आपने हमारी पुरानी क्लासें नहीं देखी हैं CRPF Paramedical सफाई कर्मचारी की, तो उनका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड हो जाएगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, इसी तरह का प्यार बनाए रखिए।